Friends, welcome to my YouTube channel. और आज के वीडियो में हम Palo Alto firewall का इंट्रोडक्शन करेंगे और एक छोटी सी पालो अल्टो की लैब भी करेंगे, जिसमें मैं आपको पालो अल्टो का डैशबोर्ड और पालो अल्टो का जीयूआई इंटरफेस दिखाऊंगा। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर ये वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। तो Palo Alto के साथ एक टर्म यूज़ होती है जिसको हम बोलते हैं नेक्स्ट जनरेशन फायरवॉल। अगर आपको कोई पूछता है कि नेक्स्ट जनरेशन फायरवॉल क्या होती है, तो नेक्स्ट जनरेशन फायरवॉल फ्रेंड्स वो होती हैं जो आपकी एप्लीकेशन लेयर पे काम करती हैं, जिनको हम एप्लीकेशन अवेयरनेस फायरवॉल ही बोलते हैं। जिस तरह से हमारी लेयर फोर फायरवॉल होती है, या जिस एक टर्म हम पढ़ते हैं stateful inspection firewall, layer four firewall. तो लेयर फोर फायरवॉल वो होती हैं जो आपकी ट्रांसपोर्ट लेयर पे काम करती हैं, यानी कि लेयर फोर तक वो काम करती हैं, वर्क करती हैं। लेकिन जो एप्लीकेशन इंस्पेक्शन फायरवॉल है, यानी कि लेयर सेवन फायरवॉल है, ये इनके अंदर ये कैपेबिलिटी होती है कि ये आपके ट्रैफिक को अलाउ और डिनाई, आप इसमें अलाउ और डिनाई कर सकते हैं ट्रैफिक को on the basis of app ID. So आप ये देख रहे हैं, we can identify and allow और block the traffic on the basis of app ID, meaning कि आप अपने ट्रैफिक को आइडेंटिफाई कर सकते हो, आप अपने ट्रैफिक को अलाउ या ब्लॉक कर सकते हो on the basis of application, जो कि लेयर फोर में नहीं होता था। तो इस का मैं एक आपको एग्जांपल भी दे देता हूँ कि अगर सपोज़ करो आपको फेसबुक बेस्ड ट्रैफिक ब्लॉक करना है या यूट्यूब बेस्ड ट्रैफिक ब्लॉक करना है, या फॉर एग्जांपल आपको फेसबुक के अंदर सिर्फ एक स्पेसिफिक एप्लीकेशन ब्लॉक करनी है, आप चाहते हो कि आप फेसबुक चैट ब्लॉक कर दो, सिर्फ फेसबुक चैट ही ब्लॉक हो और फेसबुक ब्लॉक ना हो, तो आप इस एप्लीकेशन अवेयरनेस फायरवॉल के थ्रू वो कर सकते हो। तो इसलिए हम इसको एप्लीकेशन अवेयरनेस फायरवॉल बोलते हैं, नेक्स्ट जनरेशन फायरवॉल बोलते हैं। इसके अंदर कैपेबिलिटी होती है कि आपके पैकेट को डीपली इंस्पेक्ट करे और on the basis of policy, जो आपने पॉलिसी लगाई है फायरवॉल पे, उसके बेस पे इस ट्रैफिक को अलाउ या डिनाई करे। तो इसके अंदर एक टर्म यूज़ होती है ऐप आईडीज़। तो ऐप आईडीज़ मैं आपको दिखा दूंगा, जब हम फायरवॉल को लॉगिन करेंगे तो हम ये देखेंगे। तो ऐप आईडीज़ से मीनिंग क्या कि आपकी ये फायरवॉल ट्रैफिक को ब्लॉक करती है और डिनाई करती है on the basis of application, meaning कि आप एप्लीकेशन के थ्रू इस फायरवॉल पे ट्रैफिक को अलाउ या ब्लॉक कर सकते हैं। अगर आप चाहते हो कि आप टॉरेंट की एप्लीकेशन को ब्लॉक करो, या आप चाहते हो फेसबुक बेस्ड ट्रैफिक ब्लॉक करो, या आप चाहते हो यूट्यूब बेस्ड ट्रैफिक ब्लॉक करो, या गूगल बेस्ड ट्रैफिक ब्लॉक करो, तो वो आप इसके थ्रू ईजिली कर सकते हो। बट जो हमारी लेयर फोर फायरवॉल होती है, लेयर फोर फायरवॉल काम करती थी, आपने देखा था कि लेयर फोर फायरवॉल जो काम करती थी वो on the basis of protocol और पोर्ट नंबर्स पे काम करती थी। अगर हमें लेयर फोर पे ट्रैफिक ब्लॉक करना होता था तो हम उसमें ट्रैफिक को बताते थे कि भैया ये आपका डेस्टिनेशन है, डेस्टिनेशन आईपी है और ये डेस्टिनेशन पोर्ट है, इस डेस्टिनेशन आईपी और इस डेस्टिनेशन पोर्ट को ब्लॉक कर दो, या इस डेस्टिनेशन आईपी और डेस्टिनेशन प्रोटोकॉल को अलाउ कर दो। तो ये आप लेयर फोर पे काम पॉलिसी लगाते थे, लेकिन लेयर सेवन फायरवॉल पे आप एप्लीकेशन के बेस पर भी पॉलिसी लगा सकते हो। आप फायरवॉल को बता सकते हो कि आपको ये स्पेसिफिक एप्लीकेशन अलाउ करनी है या ब्लॉक करनी है। तो इसको हम बोलते हैं layer four firewall, sorry layer seven firewall, application inspection firewall. तो ये it provides you unified threat management, U T M. U T M क्या है कि इस बॉक्स के अंदर आपको सारी फैसिलिटीज़ मिलती हैं। आप इस सिंगल बॉक्स को यूज़ करके I P S, I D S और एंटीवायरस प्रोफाइल, आपकी U R L filtering, content based I D, threat management, ये सारी जो प्रोफाइल हैं आप सिंगल पॉलिसी में लगा सकते हो। तो ये आपको यूनिफाइड थ्रेट मैनेजमेंट भी प्रोवाइड करता है। तो ये पालो अल्टो फायरवॉल का एक इमेज है जो मैंने गूगल से लिया है। तो आप देख सकते हैं P A two two zero एक छोटा सा मॉडल है। ये आप देख रहे हैं ये इसका मैनेजमेंट इंटरफेस है। जब आप पालो अल्टो को फर्स्ट टाइम परचेज़ करते हो तो इस मैनेजमेंट इंटरफेस के थ्रू आप अपना यहाँ पे लैपटॉप कनेक्ट करते हो और इस मैनेजमेंट के थ्रू आप इसको एक्सेस करते हो, इस आईपी से इसको एक्सेस करते हो। पालो अल्टो को एक्सेस करने के बाद आप फिर इसके अंदर फर्दर कॉन्फ़िगरेशन करते हो। तो इसके अंदर मैनेजमेंट इंटरफेस बिल्कुल सेपरेट है क्योंकि पालो अल्टो के अंदर जो मैनेजमेंट आपका प्लेन है, कंट्रोल प्लेन दोनों डिफरेंट हैं। तो इसके अंदर आप मैनेजमेंट को एक आईपी दे देते हो और मैनेजमेंट को एक आईपी देने के बाद आप इसको ईजिली मैनेजमेंट आईपी से एक्सेस कर सकते हो। उसके बाद इसके अंदर फर्दर कॉन्फ़िगरेशन होती है। जब हम अपने नेक्स्ट वीडियोस में जाएंगे तो आगे हम उस कॉन्फ़िगरेशन को भी देखेंगे। मैं डैशबोर्ड में आपको इसको जी यू आई के थ्रू एक्सेस करके दिखा दूंगा कि मैनेजमेंट पे आप किस तरह से आईपी दे सकते हैं। ये आप देख रहे हैं ये कंसोल पोर्ट है और ये फर्दर पोर्ट्स हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं one two three four five six seven eight, इसके अंदर एट पोर्ट हैं। तो ये छोटी एक फायरवॉल है, पालो अल्टो फायरवॉल, छोटी एक मॉडल है P A two two zero. तो इसलिए इसके अंदर आप देख सकते हैं कि इसके अंदर सिर्फ एक आठ पोर्ट हैं। तो मैं इसको एक बार लॉगिन करता हूँ अपने फायरवॉल पे और आपको डैशबोर्ड पे भी दिखाता हूँ। तो लॉगिन कर लेते हैं। मैंने इसको फायरवॉल को एक्सेस कर रखा है इस अपने आईपी से one nine two one sixteen forty three dot two hundred. इसमें डिफ़ॉल्ट क्रेडेंशियल काम करते हैं, यूज़र नेम एडमिन और पासवर्ड भी एडमिन है। इसको लॉगिन कर लेते हैं फायरवॉल पे। तो आप देख सकते हैं ये पालो अल्टो का डैशबोर्ड है। यहाँ पे हमें पैन ऑपरेटिंग सिस्टम 8.0 दिखा रहा है, welcome to PAN O S 8.0। तो ये इसका ऑपरेटिंग सिस्टम है 8.0। इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम को पैन ओ एस बोलते हैं, जैसे सिस्को में आई ओ एस बोलते हैं तो इसमें पैन ओ एस बोलते हैं। और ये आप डिवाइस नेम देख रहे हैं पी ए वी एम है, ये इसका मैनेजमेंट I P address है। मैंने इसको ऑलरेडी डी I C P से इसको एक I P मिला है। अगर आप चाहते हो कि आप इसको स्टैटिक I P दो तो आप इसको वो भी दे सकते हो।
और ये इसका गेटवे है। बाय डिफ़ॉल्ट इसको डीएचसीपी से अपने आप ही एक आईपी मिल जाता है। आपको करना ये होता है कि अपने लैपटॉप में एक डीएचसीपी रन करके आप उसके थ्रू भी इसको आईपी दे सकते हो। जब फर्स्ट टाइम आप कनेक्ट करते हो तो इसको अपने लैपटॉप में एक डीएचसीपी रन करने के बाद, वो केबल लगाने के बाद आप उसके थ्रू भी इसको आईपी दे सकते हो या फिर आप एक स्टैटिक आईपी भी इसको एक्सेस दे सकते हो। तो नॉर्मली हम इसको मैनेजमेंट इंटरफेस पे स्टैटिक आईपी देते हैं। और ये आप देख सकते हैं कि ये इसका मॉडल है पी ए वी एम और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये इसके इंटरफेसेस में आपको ले चलता हूँ। नेटवर्क इंटरफेसेस में आपको दिखा देता हूँ मैं यहाँ पे। ये इसके इंटरफेसेस हैं इथरनेट वन स्लैश वन ये मैनेजमेंट प्रोफाइल लगा रखी है। अच्छा फ्रेंड्स, मैं आपको ये बता देता हूँ कि पालो अल्टो में हमें मैनेजमेंट प्रोफाइल लगानी पड़ती है किसी, जैसे हमने फोर्टी गेट में देखा था कि हम किसी इंटरफेस पे जब हमें पिंग या एसएसएच की परमिशन देनी होती थी तो हम वहाँ पे एक टिक बॉक्स पे क्लिक करते थे और वहाँ पे हम एक कमांड रन करते थे set allow access ping H T T P S S H. अगर आपने फोर्टी गेट पढ़ी हो तो हमें फोर्टी गेट में पिंग और एसएसएच की परमिशन देने के लिए इंटरफेस पे सेट अलाउ पिंग एक्सेस की परमिशन देनी पड़ती थी, तभी हम दूसरी मशीन से या किसी दूसरी डिवाइस से उस इंटरफेस के आईपी को पिंग कर सकते थे या रीच कर सकते थे। तो इसी तरह से पालो अल्टो के अंदर है, पालो अल्टो में हमें एक मैनेजमेंट प्रोफाइल बनानी पड़ती है और तभी हम इस इंटरफेस के इस आईपी को पिंग कर सकते हैं या एचटीटीपी कर सकते हैं। तो ये मैंने मैनेजमेंट प्रोफाइल बना रखी है। मैं नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा, अभी सिर्फ मैं आपको बेसिक इंट्रोडक्शन बता रहा हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इंटरफेस पे आईपी और नेक्स्ट वीडियो में हम बेसिक डिटेल्स पढ़ेंगे कि इंटरफेस को किस तरह से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो ये इंटरफेसेस आप देख सकते हैं, ये मैंने वैन इंटरफेस कॉन्फ़िगर कराया और ये लैन इंटरफेस कॉन्फ़िगर कराया। और आज के वीडियो में फ्रेंड्स इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम इसको फर्दर कंटिन्यू करेंगे। Thanks for watching this video.